ग्राम पंचायत में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी के बीच में, आप सभी के सामने एक बार फिर से मैं उपस्थित हूँ ग्राम पंचायत चुनाव की खबरों को लेकर के। यूपी में प्रधानी का चुनाव, यूपी में जिला पंचायत सदस्य का चुनाव, बीडीसी का चुनाव अब एकदम से नज़दीक आना शुरू हो गया है। सारे चुनाव धीरे धीरे समाप्त हो गए। लोकसभा का चुनाव समाप्त हुआ, इसके पहले विधानसभा का चुनाव समाप्त हुआ, उससे भी पहले जो अलग अलग तरह के चुनाव थे सभी चुनाव लगभग लगभग समाप्त हैं। अब बारी है पंचायत स्तर के चुनाव की। अब ये पंचायत स्तर के चुनाव कब होंगे, रिजर्वेशन इनका कैसा रहेगा, इस बार सीट आएगी तो किस तरह से आने वाली है, सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलने वाले हैं। इसके अलावा वोटर लिस्ट पर बहुत तगड़ा काम होना है इस वर्ष भी और हर वर्ष भी होता है। तो कंप्लीट वीडियो आप देखिएगा और इस बार क्या क्या तारीखें हो सकती हैं वो सब कुछ जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलेगी। आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखें, पूरी कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी। पहली बार देख रहे हो अगर मुझे तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करिए ताकि ऐसी वीडियो लगातार आपको मिलता रहे और आप ग्राम पंचायत की हर एक अपडेट पाते रहें। तो यहाँ पर जो हमारे पीछे फोटो आप देख रहे हैं इसमें साफ साफ है कि UP Gram Panchayat Chunav 2025 या 2026, ये टोटल मैं आपको एक एनालिसिस इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। कंप्लीट वीडियो देखिएगा। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ग्राम पंचायत चुनाव चार चरणों में होगा। आ गई डेट, सच बात है कि डेट आ गई है। डेट को आप वेट मत करिए, डेट को आ गई है ऐसा आप समझिए। मैं अभी आपको डेट भी बताने वाला हूँ। कंप्लीट वीडियो देखेंगे तो कंप्लीट नॉलेज होगा और पूरी की पूरी तैयारी भी आप कर सकेंगे। होता क्या है, जो नए उम्मीदवार हैं जिनको फर्स्ट टाइम चुनाव लड़ना है या सेकेंड टाइम चुनाव लड़ना है, उनको ये अंदाज ही नहीं है कि कब से चुनाव की तैयारी करना है, कब से हम उस पर वोटर लिस्ट पे काम करेंगे, कब से कैंपेन करेंगे, चुनाव लड़ना इस बार सही है कि नहीं सही है, वो बहुत सारे डिसीजन उनको लेने होते हैं। ये भी जानना होता है कि इस बार चुनाव कब होना है। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो आप देखते रहिए। मैं कई बार इस बात को रिपीट कर चुका हूँ। यहाँ पर ग्राम पंचायत चुनाव अप्रैल मई में ही होगा चुनाव। ये तो सच है कि जब भी चुनाव आपका होगा वो अप्रैल महीने में या मई महीने में ही होगा। तो कौन से सन में होगा उसकी भी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। कंप्लीट वीडियो आप देखें। नई मतदाता सूची डाउनलोड कीजिए, अपने अपने मतदाता का नाम ढूंढिए। ये काम आपको तो ज़रूर कर लेना है कि भाई नई मतदाता सूची डाउनलोड करना है, उसके बाद उसके अंदर अपने अपने मतदाता का नाम आपको ढूंढना है। होता क्या है, कि जब लगता है कि आपका विरोधी प्रत्याशी जो आपके सामने आपके अपोजिशन में खड़ा होगा, उसे अगर लगेगा कि ये मेरे टक्कर में है तो वो आपके समर्थकों का नाम वोटर लिस्ट से गायब करवाने के मूड में रहेगा। कहीं अधिकारियों को, कहीं कर्मचारियों को इधर उधर बांका फुसला करके किसी प्रकार का प्रलोभन दे करके आपके मतदाताओं का नाम धीरे धीरे वो गायब करवाता रहेगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। यानी आपकी खेती ही बर्बाद करता रहेगा। बाद में पता चलेगा कि ये तो मेरे मतदाताओं, डेढ़ सौ मतदाता का नाम कट गया और कल वोट पड़ेगा, परसों वोट पड़ेगा, दस दिन में वोट पड़ेगा, तो कैसे मतदाता का नाम आप बढ़ाएंगे? नहीं सुनेंगे अधिकारी तब। इस नाते मैं कहता हूं कि आप अपने मतदाताओं की सूची डाउनलोड कीजिए और अध्ययन रोज करिए। हर सात दिन बाद एक बार आप मतदाता सूची निहार लीजिए ध्यान से कि सारे लोगों का नाम यथावत है कि गायब होना शुरू हो गया है। तो उसके लिए भी मैं आपको उपाय बताऊंगा, कंप्लीट वीडियो देखना आपको। चार चरणों में चुनाव होगा, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। अब मतदाता सूची का नाम डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल ओपन करना है। कैमरामैन से मैं कहूँगा कि थोड़ा सा इसको पास से दिखाएं ताकि आपको समझने में बहुत सहूलियत हो। मोबाइल ओपन करिएगा, गूगल खोलिएगा, उसके अंदर आप इसी चीज़ को सर्च करेंगे, सरकारी वर्दी। बस ये सर्च करने के बाद आप एक नए पेज पे आ जाएंगे। आप आ जाएंगे इस वाले पेज पर। यहाँ पर ध्यान से देखिए, आपके सामने एक एक चीज़ें मैंने स्पष्ट कर दिया है। विलेज वर्क डेवलपमेंट यहाँ लिखा हुआ है, व्यू मोर। ध्यान से देखिए, अगर आप गांव में किए गए कार्यों की सूची डाउनलोड करना चाहते हैं कि वर्तमान प्रधान कौन कौन सा कार्य कर रहा है, कौन कौन सा कार्य करने पर कितना खर्च लिया, कितना पैसा निकाला, किसको दिया, ठेकेदार को दिया तो चेक में दिया कि कैश में दिया, सब पता चलेगा। नाली, खड़ंजा, बिजली, पानी, सीसी रोड सब पता चलेगा। उसके बाद जस्ट नीचे आप देखेंगे पंचायत वोटर लिस्ट, इस बटन पर क्लिक करके आप डाउनलोड करेंगे। <clears throat> NREGA का जॉब कार्ड इस बटन पर क्लिक करके डाउनलोड करेंगे। राशन कार्ड इस बटन पर क्लिक करके डाउनलोड करेंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको मैं बता रहा हूँ एक किनारे से, आप ज़रूर एक बार कुछ मत करिए, वोटर लिस्ट के बारे में ज़रूर आप एक बार ट्राई करिए। तो जो तरीका मैंने बताया उस तरीके से आप ज़रूर करेंगे। इसके बाद चुनाव की अगर हम बात करें, चार चरणों में थे, अप्रैल में चार चरण में हुआ। अब मैं बात करूंगा आपके लिए कि जो पंचायत चुनाव हम लोगों ने 2021 में करवाया है वो चार चरणों में हुआ था, आप सभी जानते हैं। तो पिछले चुनाव के आधार पर इस बार का चुनाव कब होगा, किस महीने के आसपास होगा, तारीखें कौन सी हो सकती हैं, चरण कितने हो सकते हैं, इन सारी बातों पर मैं अब एक प्रकाश डालने वाला हूं। जरा आप ध्यान से देखिएगा।
2021 में जो चुनाव हुआ था प्रधान वाला, 2021 में जो चुनाव हुआ था ग्राम पंचायत का, उसका डेटा है ये। पहले चरण में 15 अप्रैल 2021 को चुनाव हुआ था, जिसके अंदर ये सारे जिले थे, जिसमें है सहारनपुर, गाजियाबाद, रामपुर, बरेली, हाथरस, आगरा, कानपुर नगर, झांसी, महोबा, प्रयागराज, रायबरेली, हरदोई, अयोध्या, श्रावस्ती, संत कबीर नगर, गोरखपुर, जौनपुर व भदोही। इन चरणों में पहले बार पहले ही चरण में इन जिलों में चुनाव हो गया था। इसके बाद दूसरे चरण में ये सारे जनपद थे। 2021 में जो दूसरे चरण में चुनाव हुआ था उसमें था आपका मुजफ्फरनगर, बागपत, गौतम बुद्ध नगर, बिजनौर, अमरोहा, बदायूं, एटा, मैनपुरी, कन्नौज, इटावा, ललितपुर, चित्रकूट, प्रतापगढ़, लखनऊ, लखीमपुर खीरी, सुल्तानपुर, गोंडा, महाराजगंज, वाराणसी तथा आजमगढ़। इन सारे जिलों में दूसरे चरण में हुआ था। अब मैं पिछले बार का क्यों बता रहा हूँ, उसका संबंध इस बार नए वाले चुनाव से क्या होगा मैं बताऊंगा, आप थोड़ा वेट कीजिए। तीसरे चरण के चुनाव में हमारा 2021 26 अप्रैल को हुआ था ये तीसरे चरण का चुनाव। और शामली, मेरठ, मुरादाबाद, पीलीभीत, कासगंज, फिरोजाबाद, औरैया, कानपुर देहात, जालौन, हमीरपुर, फतेहपुर, उन्नाव, अमेठी, बाराबंकी, बलरामपुर, चंदौली, सिद्धार्थनगर, देवरिया, मिर्जापुर तथा बलिया, ये तीसरे चरण में थे ये सारे जनपद। उसके बाद हमारा चौथा चरण जब आता है जिसमें हापुड़, बुलंदशहर, संभल, शाहजहांपुर, मथुरा, सीतापुर, कौशाम्बी, बांदा, फर्रुखाबाद, अलीगढ़, अम्बेडकर नगर, बहराइच, बस्ती, कुशीनगर, गाजीपुर, सोनभद्र तथा मऊ, ये हमारा चरण चार था जिसमें 29 अप्रैल 2021 को चुनाव संपन्न हुआ था। अब मैं आपको स्पष्ट रूप से बता देना चाहता हूं कि जो मैंने चरण बताए हैं, आपका जनपद जिस चरण में था, निन्यानवे परसेंट उम्मीद है कि आपका जनपद इस बार भी उसी चरण में रहेगा। कहने का मतलब है कि अगर 2021 में आपके ज़िले का मतदान तीसरे चरण में हुआ था तो 2026 में भी इस बार आपके ज़िले का मतदान तीसरे चरण में होगा। मतलब चरण में बदलाव की संभावना एक परसेंट है। पुराने पैटर्न को कंटिन्यू किया जा सकता है, इसका परसेंटेज 99 परसेंट है। अब जो पिछले बार का चारों चरण का जो डेटा है उसके एनालिसिस के आधार पर मैं आपको फाइनल डेट बताने वाला हूं जो यहाँ पर है। फाइनल डेट में आप देखें, फाइनल डेट में लिखा हुआ पिछले पंचायत चुनाव के पाँच साल बाद संभावित तिथि। संभावित तिथि क्या है? 15 अप्रैल 2021 को पहले चरण का चुनाव था, तो इस बार 19 अप्रैल 2026 को पहले चरण का चुनाव संभावित है। 19 अप्रैल 2021 को दूसरे चरण का चुनाव था, तो 24 अप्रैल 2026 को इस बार दूसरे चरण का चुनाव हो सकता है। तीसरे चरण का चुनाव 26 अप्रैल 2021 को हुआ था, इस बार तीसरे चरण का चुनाव 29 अप्रैल 2026 को संभावित है।
29 अप्रैल 2021 को चौथे चरण का चुनाव संपन्न हुआ था, तो इस बार 2 मई 2026 को चौथे चरण का चुनाव संपन्न हो सकता है। मतगणना पिछली बार 2 मई 2021 को की गई थी, तो इस बार मतगणना 10 मई 2026 को होगी। कहने का मतलब है नया प्रधान पुराना प्रधान डिसाइड किस दिन होगा, 10 मई 2026 को पता चलेगा। चुनाव की शुरुआत उनतीस अप्रैल उन्नीस अप्रैल से होगी, लेकिन इसका जो माहौल है, इसका जो गर्मी है, इसका जो सीजन है, 2025 बीतते बीतते शुरू हो जाएगा। चरम पर आ जाएगा प्रचार प्रसाद, भंडारा, भोज, साड़ी, कपड़ा, पैसा, दारू, मुर्गा, मीट, मांस, जो भी साम दाम दंड भेद जो भी अपनाया जाता है ग्राम पंचायत के चुनाव में, वो सारा बिफोर सिक्स मंथ लोग अप्लाई करना शुरू कर देंगे। तो कहते हैं कि जब बाजार गरमाए उस समय अगर आप जाते हैं चुनाव में तो सही है, बट अगर आप प्रधानी चुनाव में अपने आप को दो साल पहले से उपस्थित किए रहेंगे, दो साल डेढ़ साल पहले से अपनी उपस्थिति जनता के बीच में दर्ज कराते रहेंगे, अपने होने का, अपने चुनाव लड़ने का, प्रत्याशी होने का, संघर्ष करने का, लोगों के बारे में सोचने का, लोगों के हित के बारे में सोचने का, लोगों की हेल्प करने का, अगर आप दो साल ढाई साल पहले से गांव में डंका पीटते रहेंगे तो जब बाजार गरमाएगी तो उस वक्त भी आपकी बाजार और सबसे अच्छे नंबर पर रहेगी और आप सबसे अच्छे प्रत्याशी रहेंगे, सबसे ज़्यादा चहेते प्रत्याशी रहेंगे। उस वक्त अगर आपका भाग्य काम कर गया, आपका मेथड काम कर गया, तो आपको प्रधान बनने से कोई रोक नहीं सकता है। और इस समय सोलहवां वित्त आयोग चल रहा है। सोलहवां वित्त आयोग में बहुत पैसा आ रहा प्रधान जी लोगों के पास, और प्रधान जी लोगों से पूछा जाता है अरे ये तो पैसा नहीं है, बजट नहीं है। मतलब इस फील्ड में कोई और प्रत्याशी, दमदार प्रत्याशी न आने पाए, इस नाते प्रधान जी बजट न आने का बहाना रोना रोते रहते हैं। तो सच्चाई ये है कि एक प्रधान अगर आप एक ही बार बन जाएंगे तो आपकी एक पीढ़ी सुधर जाती है, लोग ऐसा मानते हैं। तो आप अपनी पीढ़ी न सुधारिए, बल्कि पूरे गांव की पीढ़ी बना दीजिए, पूरे गांव का विकास कर दीजिए, पूरे गांव को अपने आ, कार्यों से इतना ज़्यादा बदल दीजिए कि गांव एक विकसित गांव की तरह दिखाई दे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.